Hello everyone, I am Ruby, you are with Rubical Academy. ये चाइल्ड डेवलपमेंट एंड Pedagogy का क्लास एट है और इसके पहले भी हमने कई क्लासेस को कंप्लीट किया है और आप अगर अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो आप वहाँ से क्लासेस को शुरू कर सकते हैं। और हर वीडियोस में हमने दस ही क्वेश्चन को बस कंप्लीट किया है, लेकिन वो दस क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और थियरी के साथ हैं, तो आपको देख के काफ़ी अच्छा लगेगा। तो आज का पहला क्वेश्चन है, एक बच्चा किस प्रकार सीखता है? ठीक, तो जाहिर सी बात है कि एक बच्चा केवल एक ही तरीके से नहीं सीख पाएगा, क्योंकि अभी बच्चा जब छोटा होता है तो वो कई ढेर सारी एक्टिविटी करता है, वो शांत रह करके नहीं बैठ सकता, तो एक प्रकार से सीख ही नहीं पाएगा। पुस्तकें पढ़कर, प्रश्न पूछकर, परिचर्चा द्वारा कई प्रकार से एक बच्चा कई प्रकार से सीखता है। वो अगर खेल रहा है तो खेल के दौरान भी सीख सकता है, क्लास में है तो वहाँ पर भी सीख सकता है, खाना खाते टाइम भी इवन बच्चा सीख सकता है। तो एक बच्चा कब सीख सकता है, कितने प्रकार सीख सकता है, इसका कोई आइडिया नहीं है। बच्चा कई प्रकार से सीख सकता है, इसलिए यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टू, अल्पवयस्क बच्चों के अधिगम प्रक्रम में अभिभावकों की भूमिका होनी चाहिए। कि एक बच्चा जो अभी मेच्योर नहीं हुआ है, काफ़ी छोटा है, तो उसमें उसके टीचर को, उसके पेरेंट्स को किस तरीके से उसकी हेल्प करनी चाहिए। तो पेरेंट्स को अग्र सक्रिय होना चाहिए, पेरेंट्स को प्रोएक्टिव होना चाहिए कि ताकि बच्चा काफ़ी आसानी से और हमेशा मोटिवेट रहे, काफ़ी एक्टिव रहे सीखने के लिए। जब उसके पेरेंट्स प्रोएक्टिव होंगे तो बच्चा भी काफ़ी आसानी से मोटिवेट होकर के और काफ़ी एक्टिविटी में अपना वो पार्टिसिपेट करेगा। इसलिए यहाँ पर यहाँ पे बी होगा, ये सी होगा। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है कि अभिभावकों को प्रोएक्टिव होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, बचपन के सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता है। ऑप्शन ए, बचपन वृद्धि एवं परिवर्तन की अनूठी अवधि है। बहुत तरीके से बच्चे वयस्कों के बराबर होते हैं। बच्चों को युवा प्राप्त वयस्कों के रूप में अच्छा माना जाता है। बचपन आधारित रूप से प्रतीक्षा अवधि है। तो बचपन वृद्धि एवं परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है। बचपन क्या है? अभी बच्चे में डेवलपमेंट हो रहा है, बच्चे डेली कुछ ना कुछ नया चीज़ें सीख रहे हैं। बच्चा अभी काफ़ी छोटा है, उसके लिए हर चीज़ नई है, तो उसमें दिन प्रतिदिन आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, उसका नॉलेज डेली डेली बढ़ेगा। तो क्या है, बचपन एक वृद्धि और परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है, इसलिए ए ऑप्शन यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर थ्री, सीखने के वे कौन से कारक हैं जो सीखने को प्रभावित करते हैं? उत्सुकता और इच्छा शक्ति, विद्यार्थी का शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य, प्रेरणा व उपलब्धि का अभिप्रेरण स्तर स्तर या उपरोक्त सभी डी ऑप्शन। तो क्या है, सीखने को क्या प्रभावित करता है? आपका विल पावर कितना है, आप कितना ज़्यादा इच्छुक है कोई चीज़ सीखने के लिए, या फिर आपका आपका मेंटल हेल्थ, आपका फिजिकली जो आपका हेल्थ है वो कितना ज़्यादा स्ट्रांग है, आपकी, आप मेंटली कितना ज़्यादा स्ट्रांग हैं, वो भी सीखने पे डिपेंड करता है। प्रेरणा और उपलब्धि का स्तर कि आप में मोटिवेशन कितना है और आपने पहले से किसी चीज़ के बारे में कितनी नॉलेज ले रखी है, आपकी उपलब्धि क्या है। तो इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाता है कि ये सारी चीज़ें ए बी सी, ये सारी चीज़ें लर्निंग को प्रभावित करती हैं, सीखने को प्रभावित करती हैं। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फाइव, रचनात्मक लेख कंस्ट्रक्टिव एसे इस नियोज का नियोजन होना चाहिए, ठीक? कि अगर किसी क्लास में कोई टीचर कंस्ट्रक्टिव एसे का प्लान किया है और वो कंडक्ट करना चाहता है तो उसके पीछे का रीज़न क्या होना चाहिए, ठीक? क्या प्लानिंग होनी चाहिए? केवल उन छात्रों के लिए जो कक्षा स्तर पर पढ़ते हैं, केवल उन छात्रों के लिए जो लंबे वाक्य को लिख सकते हैं, केवल उन छात्रों के लिए जो समाचार पत्र के लिए लिखना चाहते हैं, या फिर सभी को। तो आप देखेंगे कि ए बी सी सब में एबिलिटी है लिखने की, कि वो छात्र जो कक्षा स्तर पर पढ़ रहे हैं, अभी वो क्लास में जिस क्लास लेवल का कंस्ट्रक्टिव एसे होना है और उस क्लास में जो बच्चा पढ़ रहा है तो वो भी दे सकता है, वो बच्चा भी दे सकता है जो काफ़ी लंबे लंबे सेंटेंस को लिख सकता है, और वो बच्चा भी देख सकता है जो कि न्यूज़पेपर को लिखता है, ठीक। तो सभी बच्चे जो है यहाँ पर कंस्ट्रक्टिव एसे को लिख सकते हैं। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अधिगम निर्योग्यता लर्निंग डिसेबिलिटी का लक्षण है कि अगर किसी बच्चे में लर्निंग डिसेबिलिटी है तो आप कैसे उसे पहचानेंगे, क्या लक्षण उसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे? भागने की प्रवृत्ति, अवधान संबंधी बाधा, अशांत ऊर्जावान एवं विध्वंसक होना, अभाव अभिप्रेरणा। तो अभिप्रेरणा गलत है कि अगर किसी बच्चे में लर्निंग डिसेबिलिटी है तो मोटिवेशन शायद ही आपको उसमें देखने को मिले, नहीं भी मिल सकता है। तो डी ऑप्शन यहाँ भी गलत है। अशांत ऊर्जावान एवं विध्वंसक होना, तो ये भी गलत है कि बच्चा क्या एक्टिव नहीं होगा, डिसे किसी एक चीज़ को लेकर के बच्चे में डिसेबिलिटी हो सकती है, हर चीज़ को लेकर के नहीं हो सकती। तो वो किसी न किसी चीज़ के लिए तो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होगा, उस चीज़ में वो पार्टिसिपेट करना चाहेगा। अवधान संबंधी बाधा, तो ये है सी बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है कि लर्निंग डिसेबिलिटी क्या है, ये अवधान संबंधी बाधा है, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। और भागने की प्रवृत्ति तो ये तो गलत है कि किसी बच्चे में कोई डिसेबिलिटी है तो वो भाग जाएगा, ये भी गलत है। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, अवधान संबंधी बाधा। क्वेश्चन नंबर सेवन, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है, लर्निंग को क्या प्रभावित करता है? संचार के माध्यम से, अध्यापक, समवयस्क समूह या परिपक्वता एवं वायु आयु। तो परिपक्वता एवं आयु ये अधिगम को प्रभावित करता है। आपकी जो एज है, आप जिस क्लास में हैं उस हिसाब से आप चीज़ों, आपको चीज़ों को पढ़ाया जाएगा, आपके अंदर डेवलपमेंट होगा, आप चीज़ों को सीखेंगे। तो आपकी एज मैटर करती है, आपकी मेच्योरिटी मैटर करती है आपकी लर्निंग को ये काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, परिपक्वता और आयु अधिगम को ये प्रभावित करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, एक कॉलेज जाने वाली लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली है। लड़की की माँ ने उसे कहा कि कमरे में बा, कमरे से बाहर जाओ और कोट को खूंटी पर टांगो। लड़की अगली बार घर में प्रवेश करती है और कोट को हाथ पर रखकर अलमारी की तरफ़ जाकर कोट को खूंटी पर टांग देती है। यह उदाहरण है। तो देखिए, इसमें दो स्टेप है कि एक तीन स्टेप है कि लड़की ने पहले क्या करती थी कि वो कोट को ऐसे ही फेंक देती थी, फिर सेकेंड स्टेप में उसकी माँ ने कहा कि तुम इसे खूंटी में टांगा करो और थर्ड स्टेप में उसने उस चीज़ को फॉलो किया, ले जा कर के वो खुद उसे हैंग कर देती थी। तो ये क्या हुआ, ये इस सीक्वेंस को लड़की ने सीख लिया है, ठीक, कि अब वो खुद आती है और अपने कोट को ले जा करके वो खूंटी पे टांग देती है, ठीक। तो ये यहाँ पे ऑप्शन ए सही है कि ये एक श्रृंखलागत अधिगम है, ये सीक्वेंशियल लर्निंग है कि जिसमें आप एक के बाद एक चीज़ें सीखते जाते हैं, ठीक। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नाइन, सीखने की प्रक्रिया में विद्यार्थी द्वारा की गई त्रुटियों के संबंध में आपकी दृष्टि में निम्न में से कौन सा कथन सर्वोत्तम है? विद्यार्थी को कभी भी त्रुटियाँ नहीं करनी चाहिए, त्रुटियाँ अधिगम प्रक्रिया का भाग हैं, विद्यार्थी के लापरवाही के कारण त्रुटियाँ होती हैं, कभी-कभी विद्यार्थी त्रुटियाँ कर सकता है। तो अगर किसी बच्चे से कोई मिस्टेक होती है उसके लर्निंग में, लर्निंग टाइम पे कुछ भी, तो क्या है, जब आप लर्निंग का पूरा ग्राफ देखेंगे तो उसमें आपको देखने को मिलेगा, और कई थियरीज हैं इस पे, तो आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा कि जो त्रुटियाँ हैं ये अधिगम प्रक्रिया का भाग हैं, कि जो मिस्टेक है, जो गलती हो रही बच्चे से, ये भी एक उसका सीखने का भाग है कि बच्चा गलती करके चीज़ों को सीखता है। जब वो किसी चीज़ को गलत करेगा तब उसे आइडिया आएगा कि हाँ ये चीज़ मैंने ऐसे किया था इसलिए गलत हुआ, फिर उसे सही चीज़ बताई जाएगी तो दोबारा उसे रिपीट नहीं करेगा। तो इसीलिए बोला गया है कि त्रुटियाँ जो हैं, जो गलतियाँ हैं, ये अधिगम प्रक्रिया का भाग हैं, इसलिए बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टेन, शिक्षार्थी को डैश के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए, कि बच्चों को किस चीज़ के लिए मोटिवेट नहीं करना चाहिए। समूह कार्य में दूसरे शिक्षार्थी के साथ सक्रिय रूप से अंतःक्रिया करना, तो ये तो गलत है कि बच्चे को जो एक्टिविटी होती है, जो ग्रुप एक्टिविटीज़ होती है, उसके लिए टीचर को बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए कि बच्चा जब अपने पीयर ग्रुप के साथ काम करेगा तो वहाँ पर भी उसकी स्किल्स काफ़ी ज़्यादा डेवलप होंगी, उसे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें देखने को मिलेंगी, सीखने को मिलेंगी। तो इसमें पूछा गया क्या प्रोत्साहित नहीं करता, इसलिए गलत हो जाता है कि ग्रुप एक्टिविटी तो प्रोत्साहित करता है। अधिक से अधिक पाठ्य सामग्री क्रियाओं में हिस्सा लेना, ये भी प्रोत्साहित करता है कि बच्चा जितनी ज़्यादा एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करेगा उतनी ज़्यादा उसकी स्किल्स डेवलप होंगी, ठीक। शिक्षक जो पूछ सकते हैं उन सभी प्रश्नों के उत्तर याद करना, तो ये क्वेश्चन के हिसाब से सही आंसर है कि बच्चा चीज़ों को जब याद करता है तो ये चीज़ बच्चे को प्रोत्साहित नहीं कर सकती। याद करना हमेशा गलत होता है, समझना सही होता है, लेकिन याद करना, रट्टा मारना ये गलत होता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन के हिसाब से सही हो जाता है। कक्षा के अंदर और बाहर अधिक से अधिक प्रश्न पूछना, बच्चा जितनी बार क्वेश्चंस पूछेगा, जितने ज़्यादा क्वेश्चंस पूछेगा, उतने ही ज़्यादा उसके डाउट सॉल्व होंगे, उतने ही ज़्यादा उसके जो प्रॉब्लम है वो दूर होंगी। तो डी ऑप्शन भी यहाँ पे गलत हो जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही है कि याद करने से कोई मोटिवेशन नहीं होता, कोई प्रोत्साहित नहीं होता है। तो ये रहे दस question child development and pedagogy पे। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और आपको ये थ्योरी विद एमसीक्यूज कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी लोगों के साथ ये वीडियो को शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। Thank you so much.